नमस्कार। हमने पिछले भाग में देव और उसकी कविता को पढ़ने पढ़ाने के बारे में जानकारी की और उस रीतिकालीन कवि देव की कविता पढ़ने से पहले रीतिकाल की कविता कैसी है, भक्तिकाल की कविता और रीतिकाल की कविता में क्या अंतर है और इसके साथ ही रीतिकालीन कविता की क्या विशेषताएं हैं। आज की कविता को समझने के लिए रीतिकाल की कविता हमें कैसे मदद करती है इसके बारे में जाना और साथ ही यह एक छंद युक्त कविता है जो छंदों में लिखी गई, खासकर कवित और सवैया छंद में। देव की कविता भी कवित और सवैया छंद में है। देव जो पाठ्य पुस्तक में निर्धारित कविता है उसका पहला छंद सवैया छंद जिसका पाठ हमने किया, आज उसी सवैये से हम उसी सवैये के अर्थबोध और उसी सवैये के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और आगे के जो दो कविता हैं उसको भी पढ़ेंगे पढ़ाएंगे। जैसा कि आप जानते हैं कविता में अर्थबोध ही मुख्य नहीं होता है, कविता का भाव ग्रहण होता है और कविता को टुकड़ों में नहीं समझा जाता है, कविता का समग्र प्रभाव सामने आना चाहिए। और मित्रों यह भी जानते हैं कि कविता एक साझेदारी की वस्तु है, उसका कोई अकेला अर्थ नहीं होता है। मनुष्य या व्यक्ति या पाठक अपनी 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 तरह से कविताओं के कई अर्थ करता है, इससे ये लगता है कि एक ही अर्थ नहीं है। दोस्तों ये कविता का एक अर्थ मैं आपके सामने रख रही हूँ, हो सकता है आपको कोई अर्थ, अन्य अर्थ भी आपको आपके मन में पैदा हो जिसको आप सामने रखना चाहेंगे, इसलिए कविता के कई अर्थ खुलते हैं। ये कविता देव ने श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का चित्रण करने के लिए ये छंद रचा है और यह जो देव का सौंदर्य चित्रण है या कृष्ण का रूप सौंदर्य का जो चित्रण है उसमें हमें रीतिकालीन कविता के तत्व दिखाई देते हैं। पहले ही हम चर्चा कर चुके हैं कि रीतिकालीन कविता की भाषा ब्रज भाषा रही है, ब्रज भाषा का प्रयोग ही उन्होंने किया है। कविता यों है।
पाइनी नुपुर मंजु बजे कटि किंकनी के धुनि की मधुराई, सांवरे अंग लसे पट पीत हिये हुलसे वन माल सुहाई, माथे किरीट बड़े द्रग चंचल, मंद हसी मुख चंद जुनाई, जय जग मंदिर दीपक सुंदर, श्री ब्रज दूल्ह देव सहाई। कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन करते हुए कवि कह रहा है, जो एक आभिजात्य राजकुमार की तरह हमारे सामने आते हैं। पाइनी नूपुर मंजू बजे कटि किंकिनी के धुनी की मधुराई। कृष्ण ने पाँव में जो पाजेब पहन रखी है उसकी ध्वनि बहुत ही सुंदर सुनाई देती है। इतना ही नहीं, उन्होंने अपनी कमर में एक कमरबंद भी धारण कर रखा है। उसकी धुनी, उसकी ध्वनि भी मधुर मधुर ध्वनि वातावरण को बहुत ही मोहित कर रही है। ये कृष्ण के आने की, उनके रूप सौंदर्य की, कृष्ण की चलने की जो दशा है उसके बारे में कवि बता रहा है। इसके साथ ही कृष्ण के बारे में कहा जाता है, हम सभी जानते हैं कि वो पीताम्बर धारण करते थे और सांवले रंग के थे। कवि कह रहा है, सांवरे अंग लसे पट पीत। कृष्ण के श्यामल शरीर पर जो उनका श्यामल रंग है, जो उनका श्याम वर्ण है, उस शरीर पर उन्होंने जो पीताम्बर धारण कर रखा है वह बहुत ही सुंदर लग रहा है। बहुत ही कृष्ण उस पीताम्बर में शोभायमान हो रहे हैं। ये हुलसे वनमाल सुहाई, ये हुलसे, उनका हृदय उल्लसित है, वह उल्लास से युक्त है। कृष्ण हमें एक उल्लसित नायक के रूप में दिखाई दे रहे हैं। तो हुलसे वनमाल सुहाई, उनका हृदय उल्लसित है। ऐसे प्रफुल्लित हृदय पर उन्होंने एक वनमाला धारण कर रखी है। ऐसा कहा जाता है कि कृष्ण फूलों की एक माला पहनते थे, वन के फूलों की वैजयंती माला भी, वैजयंती के फूलों की माला के बारे में भी चर्चा की जाती है। तो कृष्ण ने उस अपने सुंदर प्रफुल्लित हृदय और ऐसे मन पर उन्होंने गले में एक सुंदर वनमाला धारण कर रखी है। माथे किरीट बड़े द्रग चंचल। यहाँ हमने देखा कि यहाँ कृष्ण के बाल रूप का चित्रण नहीं है, वह एक राजकुमार की तरह हमारे सामने आते हैं जिनके मस्तक पर, सिर पर मुकुट है और उनके नेत्र बहुत ही चंचल है। वो एक नायक के रूप में हमारे सामने आते हैं और मंद हंसी उनके होठों पर मंद मंद मुस्कुराहट या हंसी है, मुख चंद जुनाई, और उनका जो मुख है वह चमक रहा है, चांदनी की तरह चमक रहा है। देखिए, मुख की उपमा चंद्र से दी जाती है, जुनाई यानी चांदनी, तो उनका मुख चंद्र चमक रहा है, उनके मुख की आभा हमें चांदनी की तरह दिखाई दे रही है। जय जग मंदिर दीपक सुंदर, श्री ब्रज दूल्ह देव सहाय। श्री कृष्ण क्या है? जय जग मंदिर दीपक, जगत रूपी मंदिर के दीपक हैं। यहाँ रूपक है जय जग मंदिर दीपक। कृष्ण इस जगत रूपी मंदिर के दीपक है। दीपक क्या करता है आप सभी जानते हैं, हम सभी जानते हैं। दीपक का काम है रोशनी या प्रकाश फैलाना, कष्टों का निवारण करना, अज्ञान का निवारण करना। तो कृष्ण जो है वह इस जगत रूपी मंदिर के दीपक हैं। ईश्वर का आरोप उन पर किया गया है, ईश्वर की तरह उनको रखा गया है और कवि उनकी वंदना कर रहा है, उसकी आराधना कर रहा है कि ऐसे कृष्ण जो इस जगत रूपी संसार रूपी मंदिर के, इस संसार के दीपक हैं, जो अंधकार को, कष्टों को निवारण करते हैं, सांसारिक कष्टों का निवारण करते हैं। इसलिए कवि ये कहता है कि आप मेरे कष्टों का निवारण करिए और मेरे भी सहायक बनिए। वो कृष्ण कैसे हैं? सुंदर है श्री ब्रज दूलव, वो ब्रज के दूल्हा हैं। कृष्ण को यहाँ कहा गया है कि वो ऐसे सुंदर श्री कृष्ण जो जगत के पालन करता है, जगत के कष्टों को हरने वाले हैं, वो ब्रज के दूल्हा है। दूल्हा से मतलब दामाद भी होता है और दूल्हा से वर भी कहा जाता है, वर यानी श्रेष्ठ। तो कृष्ण ऐसे श्रेष्ठ व्यक्ति हैं, ऐसे श्रेष्ठ दूल्हा हैं ब्रज के, जो सभी कष्टों के, सभी के कष्टों का निवारण करने वाले हैं। इस तरह वो कृष्ण की स्तुति कर रहे हैं अपनी कविता में और वह स्तुति के साथ ही कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन करते हैं। ये सौंदर्य वर्णन हमें रीति काल के अन्य कवियों में भी दिखाई देता है, क्योंकि मैं पहले ही हम लोग ये बात कर चुके हैं कि राधा और कृष्ण ही रीति काल की कविता के नायक और नायिका है। तो इस कविता का छंद जो है वह सवैया है, भाषा ब्रज है, परिनिष्ठित ब्रज है।
रूपक और अनुप्रास अलंकार का प्रयोग कवि ने किया है। साथ ही इसमें जो हमें दिखाई दे रहा है वह एक गत्यात्मकता दिखाई दे रही है इस सौंदर्य वर्णन में। दूसरा छंद जो है वह कवित है एक, और इस दूसरे छंद में कवि ने वसंत का वर्णन किया है। वसंत और वर्षा दो ऋतुएं हर काल के कवियों की प्रेरणा स्रोत रही है और हर काल के कवि ने वसंत और वर्षा का वर्णन किया है। लेकिन कविता में जो कहने का अंदाज है वही महत्वपूर्ण होता है। वर्णन तो वर्षा और वसंत का करते हैं, लेकिन उसमें नवीनता क्या है? तो नवीनता वही है उसका कहने का ढंग, अंदाज बयां। गालिब जैसे कहते हैं, है और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे हैं, कहते हैं गालिब का अंदाज बयां और है। ये अंदाज बयां या जो कथनी या कहने का ढंग है वही कवि को महत्वपूर्ण बनाता है। अब हम देखते हैं कि कवि ने यहाँ एक मौलिक उद्भावना की है वसंत के वर्णन में। कवियों ने, बहुत सारे कवियों ने वसंत का वर्णन किया। मध्यकाल के कवियों में पद्माकर ने भी बहुत सारे छंदों में वसंत का वर्णन किया, लेकिन कवि के इस छंद में वसंत का वर्णन करते हुए एक मौलिक उद्भावना है। वह कहते हैं कि वसंत जो है एक कामदेव का पुत्र है, उस रूप में एक पूरा रूपक उन्होंने बांधा है। कविता यों है, देखिए। डार ध्रुम पलना बिछौना नव पल्लव के, सुमन झिगुला सोए तन छवि भारी दें। पवन झुलावे केकी कीर बतरावे देव, कोकिल हलावे हुलसावे कर तारी दे। पूरित पराग सो उतारा करे राई लोन, कंज कली नायिका लतान सिर सारी दे। मदन महीप जी को बालक बसंत ताही, प्रातही जगावत गुलाब चटकारी दे। कैसा रूप है वसंत का? कवि कल्पना करता है कि मदन यानी कामदेव का पुत्र है वसंत। वसंत ऋतु में हम देखते हैं कि चारों ओर वातावरण में सुंदरता छा जाती है, नए नए पत्ते, नए नए फूल, नई नई डालियाँ विकसित होती है और चारों ओर एक सुंदर वातावरण दिखाई देता है। उसी तरह जैसे घर में कोई बच्चा, नया बच्चा जन्म लेता है तो जैसे उमंग और उत्साह छा जाता है, वैसा ही उत्साह वसंत के आने से जंगल में छा जाता है। कवि कहता है कि वह बालक वसंत जो कामदेव का पुत्र है, वो पूरा रूपक बांधते हुए एक बिंब सामने हमारे रखते हैं। आप कल्पना कीजिए, जो प्रकृति की सुंदरता है उसको कैसे कवि ने उस बालक के उस तरह तरह की गतिविधियों से जोड़ा है, एक मानवीकरण किया है, यानी कि मनुष्य के जो क्रियाकलाप है उस क्रियाकलाप को उन्होंने प्रकृति के माध्यम से कहा है। यहाँ प्रकृति का मानवीकरण हमें दिखाई देता है, जो छायावाद की प्रमुख विशेषता रही है। रीतिकाल में भी वो मानवीकरण कवि देव ने किया है। तो जैसे कि आप सोचते हैं कि छोटा बच्चा जो पालने में लेटा होता है, तो डार द्रुम पलना, उस वसंत रूपी शिशु का जो पालना है वो कैसा है? वृक्षों की डालियां ही जैसे उसका एक पालना है। बिछौना नव पलक के, पालने में बिस्तर एक होता है कोमल कोमल बच्चे को सुलाने के लिए, तो वह नए नए जो पत्ते हैं जो पेड़ों की डालियों पर आए हैं, वो नए नए पत्ते ही उस वसंत रूपी बालक के बिछौना है, पालने में बिछाया जाने वाला। सुमन झिगोला सोए तन छवि भारी दे, सुमन यानी पुष्प जो है वही उसका झबला जिसको कहते हैं हम, जो ढीला ढाला वस्त्र बच्चों को पहनाया जाता है, तो वो जो वस्त्र पहने हुआ है बच्चा वो किसका है? फूलों का बना हुआ ढीला ढाला वस्त्र जिसमें बालक और खूबसूरत दिखाई देता है। तन छवि भारी दे, उसकी तन की छवि और शोभायमान हो रही है, वो हमें बहुत ही सुंदर लग रहा है उस फूलों रूपी झिगोले को पहने हुए। पवन झुलावे, बच्चों को झूला झुलाया जाता है, तो उस वसंत रूपी बालक को कौन झूला झुला रही है? हवा, यानी हवा से जो पत्तियां या डालियां हिलती है, कवि ने कल्पना की है कि जैसे हवा उस बालक के पालने को झुला रही है। के की कीर बतलाए, जैसे आप जानते हैं कि हम घर में बच्चे से बतियाते हैं, तरह तरह के इशारे करते हैं, उसे बात करने की कोशिश करते हैं, उसको आ, हम हर्षित करते हैं, उल्लसित करते हैं, तो कौन उस वसंत रूपी बालक को उल्लसित कर रहा है? केकी यानी मोर, कीर यानी तोता, बतरावे, यानी कि जिस तरह घर भर के परिवार भर के लोग बच्चे से बातचीत करते हैं, उसको उल्लसित करते हैं, तरह तरह से उसे लुभाते हैं, हुलसाते हैं, प्रसन्न करते हैं, तो उस वसंत में जो है विभिन्न पक्षियों का कलरव सुनाई देता है। तो केकी कीर, कहीं मोर बोल रहा है, कहीं तोता बोल रहा है, तो कवि को ऐसा लग रहा है कि जैसे इस बालक को बहला रहे हैं कौन? तोता और मोर।
कोकिला हलावे हुलसावे कर तारी दे। बच्चे को हम ताली बजा के तरह तरह की आवाज़ें निकाल के जिस तरह बहलाते हैं, तो कवि कह रहा है कोकिल, कोकिल की जो मीठी तान हमें सुनाई देती है वसंत में, हलावे हुलसावे वह कर तारी दे। जैसे ताली बजा के हम बच्चे को चुटकी बजा के ताली बजा के प्रसन्न करते हैं, वैसे कोयल भी उसको अपनी आवाज़ से उसको ऐसा कर रही है, वह उल्लसित कर रही है। पूरी तो पराग सो उतारा करें राई लोन। आप जानते हैं ये एक परंपरा है कि छोटे बच्चे को नज़र न लग जाए तो हम राई लोन से उसकी नज़र उतारते हैं। तो कवि ने ये कल्पना की है कि पूरी तो पराग सो उतारा करे, जो पुष्प के पराग हैं वह जैसे राई लोन है, और कंजकली लाई का लतान सिर सारी दे, सारी ढक कर जिस तरह कोई स्त्री वह उसकी नज़र उतारती है बच्चे की, उसी तरह जो लताएं हैं कंजकली नायिका, जो कमल की कली है, वह लता रूपी आंचल सिर पे रख कर उसका, उसकी नज़र उतार रही है। कभी ये कल्पना की तो आप एक दृश्य, एक बिंब हमारे सामने है कि एक बच्चे के बारे में जो दिखाई दे रहा है। मदन महीप जी को बालक बसंत ताही। ये बालक कौन है? मदन महीप, राजा कामदेव का पुत्र। ऐसा कहा जाता है, ऋतुराज बसंत को कहा जाता है और कामदेव की ऋतु कहा जाता है। मदनोत्सव होने की परंपरा हमारे यहाँ रही है, तो वसंत ऋतु को कामदेव की, यानी इस महीने में खासतर सौंदर्य और प्रेम की ये ऋतु मानी जाती है और प्रेम और सौंदर्य के देवता हमारे यहाँ कामदेव को माना जाता है। तो वह वसंत जो है ऐसे प्रेम और सौंदर्य के देवता कामदेव का पुत्र है। और जैसे नाना तरह के प्रयत्न किए जाते हैं बच्चे को जगाने के लिए कि वो दुखी न हो, नाराज न हो, रोए नहीं, गुस्साए नहीं, तो हम धीरे से हौले से बच्चे को हल्की आवाज़ से जगाने का प्रयास करते हैं। तो जो प्रातः गुलाब खिलते हैं, तरह तरह के पुष्प खिलते हैं एक चटक के साथ, तो वह जो पुष्पों का खिलना है, एक जो चटक की आवाज़ है, तो कवि कल्पना कर रहा है कि जैसे गुलाब चटकारी, एक चटकारी देते हुए उस वसंत रूपी बालक को जगा रही है। देखिए कितनी सुंदर कल्पना है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि इसमें प्रकृति और संस्कृति का समन्वय है, यानी कि मनुष्य के जो क्रियाकलाप है, भाव है, उसको प्रकृति के माध्यम से व्यक्त किया गया है, इसलिए मानवीकरण है। और इसके साथ ही भव्य सौंदर्य जो वसंत का है, कवि उसे दिखाता है। वह ये कविता है, वो सवैया छंद था, ये कवित छंद है। भाषा इसी में संस्-, साहित्यिक ब्रज का प्रयोग कवि ने किया है और एक ये मौलिक उद्भावना हमें दिखाई देती है। इस छंद की कुछ काव्यगत विशेषताएं हैं जो हम दोबारा देख लेते हैं कि इस कविता में कवि का प्रकृति के प्रति रागात्मक दृष्टिकोण व्यक्त हुआ है और इसके साथ ही इसका मानवीकरण किया गया है, जो प्रकृति को मानवीय व्यवहार के साथ जोड़ा गया है, मानवीय व्यवहार करते हुए दिखाया गया है। तीसरा यह है कि इसमें वात्सल्य का वर्णन है, जो बच्चे के साथ एक वात्सल्य का भाव जुड़ा हुआ है, तो वात्सल्य रस हमें यहाँ इस कविता में दिखाई देता है। और इसमें विभिन्न अलंकार मानवीकरण के साथ साथ रूपक भी है, अनुप्रास भी है और साहित्यिक ब्रजभाषा का प्रयोग हमें दिखाई देता है। अब यहाँ तक हमने कवि देव की कविता का, इस कविता का अर्थबोध और भाव ग्रहण किया। कवि देव का एक और कवित पाठ्यपुस्तक में है, उस कवित को हम इस कार्यक्रम के अगले भाग में पढ़ेंगे, पढ़ाएंगे और उसका रस प्राप्त करेंगे।